Good afternoon students, my name is Ramandeep Kaur. ये लेक्चर है आपका business ethics and CSR का। आज हम अपने इस लेक्चर में जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है arguments in favour and against of social responsibility, उसके बारे में पढ़ेंगे। तो पहले हम देखते हैं कि business जो सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी है उसके favour में कौन-कौन से आर्गूमेंट्स हैं। तो फर्स्ट है better public image and goodwill. तो फर्स्ट में क्या है कि सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी, जो जो business अपनी सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी सोशल एक्टिविटीज़ करता है तो उनमें उनकी जो इमेज है, गुडविल है, वो इंक्रीज़ होती है, ठीक है। जैसे for example Tata group and Adani group, ये दो हैं। तो जो टाटा ग्रुप है वो मेनली जो है उन वो सोशली एक्टिविटीज़ बहुत ज़्यादा परफॉर्म करता है, बट जो अडानी ग्रुप है उनका मेनली मोटिव होता है प्रॉफिट मेकिंग का। तो अगर दोनों फिर दोनों की रेपुटेशन में फ़र्क होगा, ठीक है। तो जो टाटा ग्रुप है वो सोशल एक्टिविटीज़ ज़्यादा करती है, तो फिर जो कस्टमर जो है वो ज़्यादा टाटा ग्रुप की तरफ अट्रैक्ट होंगे, ठीक है। नेक्स्ट है यूज़ ऑफ सोसाइटी रिसोर्सेज। तो जो business सोशली रिस्पॉन्सिबल होती है वो सोसाइटी के जो रिसोर्सेज होते हैं उनको बहुत ही एफिशिएंट वे से यूज़ करती हैं। जो भी सोसाइटी के हमारे रिसोर्सेज हैं, जो है ना रीन्यूएबल रिसोर्सेज हैं, नॉन रीन्यूएबल रिसोर्सेज हैं, वो सारे रिसोर्सेज को बहुत ही अच्छे तरीके से यूज़ करती हैं। जो हमारा इन्वायरमेंट है उसको हार्म नहीं करती, ठीक है। लॉन्ग टर्म business इंटरेस्ट, इसमें क्या है कि जो भी business organisation socially activities perform करेंगी, सोसाइटी के लिए परफॉर्म करेंगी, तो वो उनका जो उनकी जो सर्वाइव है वो ज़्यादा टाइम तक के लिए सर्वाइव करेंगी, ज़्यादा उनके पास कस्टमर होंगे। जैसे कि टाटा ग्रुप है वो इतना मतलब इतनी सोशल एक्टिविटीज़ करता है कि उनके बहुत कस्टमर हैं, तो अगर वो कोई भी न्यू अपना ब्रांड लॉन्च भी करेंगे तो कोई भी कस्टमर जो है उनकी सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी को देखकर ही उनके ब्रांड की तरफ अट्रैक्टेड हो जाएगा, तो वो ऐसे हेजिटेट नहीं फील करेगा अगर उसने कोई भी टाटा का ब्रांड लेना हो, ठीक है। Next is increased relationship with regulators, ठीक है, कि जो भी उनके कस्टमर बेस्ड हैं अपने सॉरी जो भी उसके रेगुलेटर्स हैं, जो भी उसका है ना business को रेगुलेट करते हैं, उनके इन्वेस्टर्स हैं जो है ना सारे हैं, गवर्नमेंट रेगुलेशन है, अगर वो उनको अच्छे से फॉलो करता है, है ना, सोशली रिस्पॉन्सिबल होता है, है ना, कि वो अपनी सारी जो सोशल एक्टिविटीज़ परफॉर्म करता है, तो जो भी उसके इन्वेस्टर्स होंगे वो ज़्यादा अट्रैक्ट होंगे, ठीक है। तो उसके तरफ वो ज़्यादा अट्रैक्ट होंगे कि ये business जो है वो सोशली ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल है, इनके पास अच्छे प्रॉफिट होंगे, है ना। ये सारी चीज़ें देखकर जो है वो business उनके तरफ अट्रैक्ट होते हैं, ठीक है, सॉरी शेयर होल्डर्स उनकी तरफ अट्रैक्ट होते हैं, राइट।
Next is increased customer base, ठीक है। जो भी ऑर्गेनाइजेशन ज़्यादा कस्टमर बेस्ड होगी, सॉरी ज़्यादा सोशली रिस्पॉन्सिबल होगी, तो उसके कस्टमर भी उतने ही ज़्यादा होंगे, तो वो ज़्यादा अपने कस्टमर इंक्रीज़ करेंगे, ठीक है। तो जैसे माइक्रोसॉफ्ट है, उनके है ना वो बहुत सारी CSR की सोशल रिस्पॉन्स सोशल एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व होता है, तो उनके पास बहुत सारे यूजर्स हैं, ठीक है जी, जिनसे उनकी इमेज जो है वो पॉजिटिव बन जाती है, तो वो और कस्टमर जो है वो अपनी तरफ अट्रैक्ट करता है। नेक्स्ट इज़ गवर्नमेंट रेगुलेशंस। तो जो आ, मतलब जो भी ऑर्गेनाइजेशंस हैं अगर वो सोशली रिस्पॉन्सिबल होंगी ना तो गवर्नमेंट भी उनको हेल्प करेगी। अगर वो कोई भी मिसकंडक्ट करती है, वो ऑर्गेनाइजेशन वो सोशली इरिस्पॉन्सिबल हो जाती है, तो गवर्नमेंट के पास पावर होती है कि वो उनसे उनके जो हक हैं वो छीन सकती है, उनको पेनाल्टी कर सकती है कि वो उन्होंने रॉन्ग गलत काम किया है ना, तो उनको अपनी ड्यूटीज़ जो है वो सारी गवर्नमेंट की रेगुलेशंस के अकॉर्डिंग जो है वो डिस्चार्ज करेंगी, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास जो मेन हेडिंग है वो है argument against of social responsibility of business की। सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के आर्गूमेंट्स जो against हैं, जो उसके खिलाफ है सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के। फर्स्ट है इंक्रीज्ड कॉस्ट। बहुत सारे business इसलिए सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी की तरफ तरफ अटेंशन पे नहीं करते क्योंकि उनको लगता है कि इससे उनकी कॉस्ट ही इंक्रीज होगी, ठीक है। लार्ज कॉर्पोरेट जो होती हैं कॉरपोरेशंस ऑर्गेनाइजेशन वो उनके वो अफोर्ड कर सकती हैं कि वो CSR एक्टिविटीज़ करें, बट जो स्मॉल कंपनीज होती हैं, स्मॉल फर्म्स होती हैं, उनके पास इतने फंड्स नहीं होते कि वो अपने business को चलाने के साथ साथ वो सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है वो भी डिस्चार्ज करें। तो वहाँ पर क्या हो जाता है कि इसलिए अटेंशन नहीं पे कर पाते क्योंकि उनके पास कॉस्ट इतने ज़्यादा फंड नहीं होते, उनको ये लगता है कि ये एक एक्स्ट्रा कॉस्ट है, ठीक है। Next is motive of earning profit, ठीक है। इस पॉइंट में क्या होगा मोटिव ऑफ अर्निंग प्रॉफिट में कि business ऑर्गेनाइजेशन इसलिए भी नहीं, आ, कई business ऑर्गेनाइजेशन इसी इस रीज़न की वजह से भी नहीं सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी पर इतना ध्यान देती क्योंकि उनको लगता है कि अगर वो सोशल रिस्पॉन्सिबल करेंगे सोशली है ना, किसी भी चीज़ में वो हेल्प करेंगे तो उनके जो प्रॉफिट है वो कम हो जाएंगे, कि वो जो अपने प्रॉफिट जो है वो सोसाइटी में भी डिवाइड करें या डोनेशन वगैरह देकर डिवाइड कर रहे हैं तो उनका प्रॉफिट जो है वो कम हो जाएगा। तो प्रॉफिट मोटिव की वजह से भी वो सोशली रिस्पॉन्स रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है फुलफिल करना नहीं चाहते, उनको अटेंशन नहीं देना चाहते, ठीक है। Next is burden on consumer. जो भी सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी है इनका मेनली बर्डन तो जो कंज्यूमर्स पर ही होता है, क्योंकि जो कंपनी होती है वो अपनी सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी, ठीक है, वो उसका पैसा जो वो सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी पर लगाती हैं वो पैसा वो कंज्यूमर से ही वसूल करते हैं कि वो अगर वो सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी रिस्पॉन्सिबिलिटी करते हैं तो ऑब्वियसली क्या है कि वो प्रोडक्ट का प्राइस भी तो इंक्रीज़ करें, तो अल्टीमेटली जो पूरा का पूरा सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी का जो एक्सपेंस है वो सारा का सारा बर्डन जो है वो कंज्यूमर्स पर ही आता है, ठीक है। Next is lack of social skill.
क्या होता है कि कंपनी के पास एफिशिएंट एम्प्लॉय तो हैं जो ऑर्गेनाइजेशन को तो बहुत अच्छे से चला लेते हैं, पर क्या होता है कि कई बार क्या होता है कि उनके पास सोशली स्किल्स नहीं होती कि वो सोशली है ना रिस्पॉन्सिबिलिटी जो उनकी है, सोशल एक्टिविटीज़ जो है उनको अच्छे से परफॉर्म कर पाएँ, ठीक है, right. Next is difficult implementation. जो हमारी सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी है उनको इम्प्लीमेंट करना बहुत ही डिफ़िकल्ट हो जाता है, कि डिफ़िकल्ट टास्क होता है, बहुत सारे कॉम्प्लेक्स प्रोसेस हो जाता है कि जिसकी वजह से सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी पर ऑर्गेनाइजेशन इतना फोकस नहीं करती कि उनको लगता है ये एक कॉम्प्लेक्स प्रोसेस है, इसकी इम्प्लीमेंटेशन इतनी ईजिली नहीं होती। Next is adverse impact on economic health of the company, ठीक है जी। जैसा आज का कॉम्पिटिटिव वर्ल्ड है वहाँ पर कंपनी जो है वो प्राइस अपने प्रोडक्ट का इंक्रीज़ नहीं कर सकती, क्योंकि उनको पता है कि अगर हमने प्राइस इंक्रीज़ किया तो कस्टमर हमारा जो है वो दूसरे के प्रोडक्ट की तरफ शिफ्ट हो जाएगा। तो इस वजह से क्या होता है कि वो अपना <clears throat> प्रोडक्ट का प्राइस इंक्रीज़ नहीं करती, क्यों ताकि वो अपनी सोशल ऑब्लिगेशन जो है उसके उन, उसके साथ मीट कर सके, डील कर सके। तो उसकी वजह से उसका रिज़ल्ट क्या हो जाता है कि उनकी सेल जो है वो फॉल हो जाती है। तो जो जब सेल जो फॉल होती है तो प्रॉफिट फॉल हो जाते हैं, जिसकी वजह से जो इकोनॉमिक हेल्थ होती है कंपनी में, कंपनी की, उस पर एडवर्स इफेक्ट पड़ता है, ठीक है। तो ये थे arguments against and in favour of social responsibility. अगर आपको इसमें कुछ भी प्रॉब्लम आए, कुछ भी समझ ना लगे तो आपने मेरे से पूछ लेना है। Thank you class.